है ठीक है इस्टार्ट करते है कि यही है वायर रोप ठीक है कि मुबाइल में थोगा एक मिनट यार मुबाइल में खूल लाए जाए तो पता चलेगा कि स्क्रीन में मेरे स्क्रीन में क्या सो हो रहा है कल रात में पिक्चर भाज़े वे थे ने यही पिक्चर था कल रात का था ग्रूप में डाले थे नोट्विकेशन सभी के पास गया था क्लास जोइन करने का खूआ खूप ग्रूप में डाले थे तो ध्रूप तो तो ग्रूप वीवड रात कि कोई दिक्कत वाली बात नहीं वायर रोप है ठीक है यह देखो डिफेरेंट डिफेरेंट टैपस वायर रोप अभी कुछ पता नहीं चल रहा हूं सिर्फ पिक्चर तक हो कि अच्छाई इस तरीका का वायर रोप होता जो माइन्स में हम लोग यूज करते हैं वह इसी अब ऑगा रोप है राइट ले एमत्लु ले है कै और है तो पहले पढ़ते हैं कि वायर locking कर वायर रोप अलग लग्ग चीज यह जो सेंटर में पोर्षन होता है उसको हम लोग कोर बोलते हैं ठीक है यह क्या हो गया कोडिया अब यह जो है यह पूरा उठा ले रहे जिसको हिंदी मगर मायस में जाओ गरना तो बोलेगा पंथा बोलता है इसको पंथा है सिंगल सिंगल गए यह दीक है द्यान रखना क्या बोल रहे है कोष क्या हुआ यह सट्रेंड क्या है को ओर क्या हो गिया किसी वी रोप का जो सेंटरल कंसेंटर का पोड़ा सन where और अता है थèseं कि अब यह वाइयर है हम एक जो सिंबल है ना यह ल संगल स्ट्रेंडंब निकालने है ये वाख है और यह वाख जब मिलता है तो है और यह सारा चीज को हमलोग क्या बोलते हैं कोड़ वाइर स्टेंड सबको हम लोग कम बाईन ही बोलते हैं कि यह वाइर हो हो ने है यह लेट नहीं हुए बस स्टार्ठीं कि यहीं स्टार्ट यह को ओके शेंटल पोर्शनुन में तो ाता है यह liए नहीं लीए नहीं है गुरुप में डालेंगे लाश में क्लास के बाद ऋसके बाद देखना है आप पढ़ते हैं कि हम लोग ले क्या होता है उस तो उसमें पढ़ेंगा right hand lay और left hand lay क्या होता है तो lay क्या होता है तो lay होता है तो lay होता है वो indicate क्या करता है इंडिकेट करता है कि यह strand the term lay used in relation to a strand indicates the direction of laying of wires in the strand कि यह जो पतला पतला वायर है न यह strand में किस direction में लपेटा गया है यह जो पतला पतला वायर है यह strand में किस direction में laying किया गया है इसका इसी को हम लोग बोलते हैं lay अब ले किस तरीके को हो सकता है राइट हेंड ले हो सकता है और लेट हेंड ले हो सकता है राइट हेंड ले किस तरीके से होता है देखो राइट हेंड ले इस तरीके से जब भी तुम इस्क्रू दोखेगो न जो इस्क्रिव होता है इस में अपहले हैं और एक स्क्रीव होता है और एक लप्ट एंड क्कृव होता है तो राइटाशिक में क्या होता है हम एक कि होता है निक्या वुलता है इसको या tampoco पिछ होता है हिंदी में तरी की से बोल जाता है नाम माइंड में नहीं आ रहा है किसे को पता है बता ज़ल्दी से इंगली स्ट्राइक नहीं कर पा रहा है कि क्या बोल रहे हो परत परत नहीं यार यहां यह जो शिंगल सिंगल थ्रेड यहना सचनल उढ़तं है यह जो थ्रेड एंड स्कूझ में थे सैवरगर कराता है एक राइट हैन्द में क्वार को राइट की सट में उत्ठाववान नये राइड mema का स्टव धमनें घ॥ोर होटा है और लेप्ठ हंड स्क्रूव में क्या होता है लेप्ट सैद्र तुमको उठावान आज़ आएगा थ्रेड और right side hulka down में जड़ेगा इस तरीके जड़ाएगा, मतलए इस तरीके सोक्ता है न, thread मालो, ति ये left में up में उठावा न जड़ाएगा, right में hulka down आएगा, ति ये left hand होता है, तो बस उसी concept पे, right hand lay भी होता है, left hand lay भी होता है, इसमें क्या है wires spiral around the core ना six वार्ट्रेयर इस यह जो right hand screw है कोई हो ले थेकर नहीं इसमें इस ना है क्या इसको इस तरीकर स्टाइट करते है clockwise में है न अज जब कि left hand ले क्या होगा इसको हम लोग anti-clockwise direction में जब insert करेंगे न में तो यह अंदर जाएगा होगे ठीक है न तो left hand ले क्या हो गया the opposite of the above is known as left hand ले पिक्चर देख लो जिए थोड़ा साब यह simple है right hand screw अगरा का picture है ठीक ने यहाँ पे देखो यह दिख रहा है यह right है और यह left है ठीक ने यहाँ पे किधर उठावना ज़रा रहा है right और left में किधर उठावना ज़रा रहा है right side में उठावना ज़रा रहा है आ रहा है ठीक right side में हलका स्था यह क्या हो गया यहाँ पे यह right hand screw हो गया यह right hand हो गया ठीक है ठीक है ना फिर यहाँ पे देखो यह left था और यह right है यहाँ पे क्या हुआ बार राइट में हो रहा है नहीं और लेप्ट में उठाव नज़र अगया तो क्या हो गया लेप्ट छेंड फ्रेट से यहां पर आएर्ट हेंड कि इस परी संपी यहां तक इस के बाद इधर से प्या हो गया है left hand हो गया, तो बस यही wire rope है, देखो यहाँ पर, यह wire rope में क्या-क्या नजर आ रहा है, अभी खली सिर्फ क्या पास्चानना है, right hand और left hand पास्चानना है, इस wire rope में, अभी सिर्फ क्या पास्चानना है, right hand क्या होता है, और left hand क्या होता है, यह तुम लोग को बताना है, ठीक है तो इस जगाल पर देखो ये लेव्ट है ये राइट किज़र उठाऊ नज़र आ इस पिक्चर में देखो इधर राइट है यह अपर साइड में लेट है तो राइट में नजर आ रहा है कि राइट में ऐसे करके जा रहा है उइसे पिक्चर भी देख सकते हो किदर नस जारा राइट साइड में जाता हूने जा नहीं है किदर लेफ्ट साइड में यह लिप्ट साइड में यह राइट सैड में यह होता है। किरें। सभी को किलियर है कि 5 से के न कुछ लेग हो गया यार 10 से के न का इसलिए थोड़ा हमें जो बता रहें नों तुम लोग पास त्वर लेड से था था 10 से के बाद पहुआ है ठीक है न राइट हैंड और लेफ हैंड टीर हो गया है क्योंकि उसके बाद हम लोग ओर नरी और लेंग्स ले क्या होता है उसके बारे में पढ़े हैं एक आता है क्या है जानते हो कि ले ओफ लेंथ क्या होता है कि यहां पर भी देखो सब लोग पचान सकते हो मान लोग अब की एक्जाम में जानते हो क्या हो रहा है मतलव गेट में असा हो रहा है या अब अगर conceptual question में क्या देता है यह हटा दिया ठीक है न यह लिखावाय हटा दिया है आप यहां बोल लेगा यह A है यह B है यह C दे डे अब्सक्राइब को यह सैसे आता है कि क्या है यह बता तुम हों बता है सब्सक्राइब क्या है सी क्या है डी क्या है इस कोस्टन के लिए बता तुम लोग एक या है को पूर बी क्या है कि सब लोग बता विक एक और हो गया भी वायर हो गया ठीक है एक और हो घे कि सिंट्रेंड हो गया है और डी क्या हो गया डी क्या हो गया मैं डी पूरा वायर हो गया है अब लड़का लोग एक जाम में क्या करेगा कहा बता है यह बी और डी में ने लगका लोग कंफ्यूज होता है एक्जाम में क्या यार यार भी वायर रोप था या डी था ऐसा मतलब कंसेप्ट्ट्वल आप ऐसा हो गया है मतलब सबके माइंड सेट जो हो गया है वो इस तरीके से बताता है अब एक ले लेंथ क्या होता है वो देख लोगे हैं लेंथ ओफ दा ले इस दा डिस्टेंज मेजर्ड एलोंग या स्ट्रेट लाइन पेरलल टू दा स्ट्रेंड इन विच दा इंडिविज्वल वायर फॉर्म्स वन कंप्लीट आस्पाइरल एराउन दा स्ट्रेंड मतलका 2 अगदम पूरा पुरा अपना स्पाइरल कर दिया है मौनलों इन डिजर्ड वायर था इतना ही लिंद का इंडिफिजल्ट वगद्धा शेवन सब पड़ेंगे तो हुआ है ठीक है डिफ्रेंट डिफ्रेंट वायर मिलके एक अस्टेंड बनाया है अभी सिक्स इन्टू सेवन वगरा सब पढ़ेंगे हैं ठीक है मतलब एक बार जो कम्प्लीट अस्पैरल हो जा रहा है तो उसी को हम लोग मालों यह एक वायर है ठीक है यह वायर है सिंगल बुलू वला अभी क्या कर रहा है एक चारों और जो अपना चला गया है पुरा लेंध में कवर हो गया तीसी को बोला जाता है सिंपल लेंध कि वन कम्प्लीट अस्पैरल कर लिया है एक बार कम्प्लीट इसे मालों यहां से स्टार्ट हुआ है यह ऐसे करके एक अस्पैरल हो गया ठीक है न तो यह हो गया लेंध होता है मतलो यहां से इसको होलिजन्टल डिस्टेंस मेजर करेंगे तो यह क्या हो गया लेंध और मतलब हम लोग का लेंड लें नहीं होता है जबकि हम लोग मल्टी हेंड ले सेलेक्ट करते हैं बट इस सम्टाइम्स एडप्टेट फोर रॉप्स ओन मल्टी रॉप कोप वैंडर्स ठीक है सिर्फ यह ध्यान रखो यहां पर कि हम लोग जब भी वाइंडिंग रॉप या होलेज रॉप होता है न वह राइट हेंड ले होता है सा सारा पढ़ाये जाएगा वाइंडर वेकरा जो है या न होता है भणाइडर के समय में प्रॉप अब क्या बोला जाता है कि रोप को क्या पढ़ है राइठ एले अप बोला जाता है कि रोप को और नारी रहे रैंसा राइद को सब्सक्राइण हो और यह ऺंने ले तब पहला पड़ते हैं ordinary ले या regular ले क्या हो इसमें क्या है कि if wire in the strand and strand in the wire are laid in the opposite direction मतलब क्या है यो single single wire जो है न यो single single wire मिल के strand बना रहे हैं तो क्या है wire in the strand मालो wire strand में इस direction में है ठीक है न यह वायर इन दा strand कहां wire in the strand और strand कहां पर wire rope में मतलब strand जब wire को strand में लपेटा जा रहा है उसका direction लपेटने का और strand को जो rope में लपेटा जा रहा है तो इसका direction लपेटने का न दोनों एक दूसरे को पोजिट होगा तो इसको हम लोग ordinary रिले बोलते हैं या regular ले बोलते हैं अब इसी पिक्चर में देखो तुम लोग इसी पिक्चर से बता पाऊ गया इस पिक्चर में देखो क्या नजर आ रहा है तुम्हारा राइट हेंड ले था ठीक है कि इधर जा रहा है अब यहां पर देखो एक मिनट अब सब्सक्रा डिस्कार्ड कर देते ठीक है ने पिक्चर के लिए अब देखो यहां पर क्या हो रहा है यह सिंगल सिंगल हलका सा ब्लर्ड हो गया लग रहा पिक्चर किया ठीक है यह जो सिंगल सिंगल है ना यह सिंगल यह क्या है वायर है यह क्या हो गया देखो यहां पर जिस ये जी रारेक्शन में भॉ यह यह रहा है यह दो मने अगर सेम जा रहा है तक प्क वह क्या बोलते हैं लेंग से लेंग से ले म्हर्व से कहा है यहां इस जगा पे दो को लेंग्स लें यहां पर क्या नज़र आ रहा है तुम वायर ओष मतूर्य डारेक्शन में जा रहा है कि यह एक अृष मत्प्र अपूरत सब्पतला पतला रेक्शन यह वायर अर यह रोप कंग ऊगर तो ऑभी आरेक्शन जा रहा है तो यह भी क्या हो गया xem ध्यान सा देखना है अब यहां बात आता यह लिंगसले हो गया अब हम लोग पास्यानी लिये थे कि एकर left में उठाव रहेगा left hand Lengs ले हो जाएगा और अगर right में उठाव नजर आएगा तो यह right hand Lengs ले हो जाएगा किलियर हुआ यह राइट हैंड लेंग्स ले क्या है लेफ्ट हैंड लेंग्स ले क्या है मेरी आवाज सुन पा रहा हुआ ना यह किलियर हुआ राइट हैंड लेंग्स ले अभी हम बता हैं और लेफ्ट हैंड लेंग्स ले लेफ्ट और राइट केसे डिसाइड करेंगा बताये थे ने लेफ्ट और राइट केसे डिसाइड करेंगा यह देखो right hand screw को जब तुम देखोगे धिहां से तो उसमें तुम राइट साड में जो thread है रहे उठावना जाराएगा तो राइट साड में देखो ये front है ये left है तो right साड में क्या है यही single एक position देखो wire का ये तुम राइट साड में उठावना जारा रहा है और लेफ्ट में यहां है एक ही वायर को देखो है यहां से स्टार्ट हो रहा है यहां जा रहा है ठीक है ति क्या है राइट में उठावना जारा है लेफ्ट में डाउन जारा है और यह देखो क्या है लेफ्ट में उठावना जारा है राइट में डाउन आ रहा है ति यह पिक्टर में एक यहां पर तुमको सिंगल वायर इधर डा रहा है यह डेकिन लेकिन अस्तरेंड कुन सा डारेक्शन में जा रहा है यह जो अस्ट्रेंड जा रहा है वो इस डारेक्शन में जा रहा है यह जो वायर है वायर अस्ट्रेंड में इस डारेक्शन में जा रहा है लेकिन अस्ट्रेंड वायर में रोप में कैसे जा रहा है इस डारेक्शन में जा रहा है तो यह क्या हो गया ordinary ले ओगया right और left तुन्होंब के पाष्चानने आता ही है कि आहां तौन है यहां लेप्ट का है फिक हो गया अब इसके कारण क्या होता है यह जो लेंग से ले होता है जो सेम डारेक्शन में होता है सेम डारेक्शन में है तो उसके कारण क्या होता है रोप में स्पीनिंग प्रपट्टी जाता है मतला रोप को अगर है ना लटकात एक एंड मालों फिक्स कर दोगे दूसरा एंड में कुछ लोड लटका दोगे नहीं यहाँ पर लोड दे दोगे तो क्या वह घूमता बना जारा है घूमने लगेगा पर लोड लेके आने क्योंकि स्पीनिंग प्रोपर्ट्टी दोनों सेम ड एक एंड तो फिक्स रहता है दूसरा एंड से उसको लोड उठाना रहता है तो क्रेन का जब भी उसका रोप होता है न वो ओडिनरी ले होता है क्योंकि दोनों ओपोजित डारेक्शन में होता है फिर एंड रोटेट नहीं करना चाहिए यह पिक्चर देख एक तुमनों यह क्रेन है ठीक है यह क्रेन में जो रोप होता है अगर क्या होगा अगर यह लेंग्स ले हो जाएगा अगर यह लेंग्स ले हो जाएगा तो क्या होगा यह भूमने लगेगा पुरा चक्कर मारने लगेगा ती चक्कर ना मारे इसके लिए हम लोग क्या करेंगी इस पर हम है कि यह उस्पिनिंग ऑर इस्पिनिंग जो लिखे है तो अगर एक मूब करना चाहेगा दूसरा उप करने नहीं देगा तो वह और इस फिनिंग क्या हो गया कि वाएर रास्टेन्ड में रास्टेंड वाइर में सेम डार्यक्शन है थिकाई ना wire laying in the strand एन रस्ट्रेंड laying in the rope क्या है same direction और ordinary lay में क्या है wire laying in the strand and the strand laying in the rope यह क्या है opposite direction जिसके कारण क्या हो रहा है यह जो रोप होता है वो नन इस पीनिंग टाइप का होता है तो लेंग्स ले का क्या अड़ांटेज होता है लेंग्स ले रोप मस्ट ने भर भी यूज मतलब इसको कभी भी उजगा पर यूज नहीं करना चाहिए कहां पर मतलब करें बगेरा कि अगर दूसरा इंड अगर रोटेट करने लगिए अगर फिरेंड हो रहा है तो उसकेस में वो रोटेशन में आजाएगा तो जो भी है तुट जाएगा रोप थिके ना इसको तो इसका एलकिन अड़्वांटेज क्या है लेंग्स ले का इस ओफर से greater more resistant bending fatigue मतलब क्या इसमें weird tears साने का छमता जाधा होता है length lay में और नरी lay में क्या है कि दोनों ये एक इधर जा रहा है एक इधर जा रहा है ठीक है नै और नरी lay में ये simple concept समझो ति इसमें क्या था कि एक इधर अगर जाना चाहेगा तो ये घूमने नहीं देगा लेकिन length lay में क्या था कि एक इधर जा रहा है वायर तो strand भी इसी direction में जा रहा है central core के चाहरो तो क्या हो रहा है यहां पर घूमने मर्द कर दे रहा है तो जो भी हम लोग winding haulage rope वगरा जो भी होता है haulage rope वगरा जो भी होता है क्यों कि उसको क्या होता है drum है यह जो drum होता है drum में इसको जाना पड़ता है इस तरीके से टब लगा वगरा है तो क्या है जहां पर दूसरे end में भी anchored की आवा रहा है मतलब क्या है कुछ ना कुछ लगा हुए कि वो जो गूंदे नहीं देगा टब यहाँ पर सेट है ठीक है तो इसलिए यह जो रोप होता है होले या वाइंडिंग जो हम लोगों लिप्ट वगएरा यूज करते हैं तो वो जो रोप होता है वो होता है तुम्हारा कौन सा लेंग सलेव होता है सेम डारेक्शन वाला होता है ठीक है कॉंसेट समझ में आया यहां पर लेंग सलेव होता है आया समझ में सभी को जो बताएं अभी तक हां या ना कुछ तो बोलो सिर्फ विजय को समझ में यह बाकी लोग को सौरव पप्प आ रहें यार तुम तो परिसान हो गया है गाईड रोग गाईड रोग गाईड रोग बता रहें ना आ रहें वहां पूंग टाइड प्रिस के इसींतर तुम अभी आये हो तुम को थोड़ा सद देख ली ना होगा ट्यकel यह भी पिक्चर में देख लो तुम Лोंग आप खुद पहस्चान सकते हो उस राइट लेट कर सकते हो और साथ में वही पिक्चर है वही वाला पिक्चर है जो वहाँ था हुई हाँ, रोप जिसमें फिरेंड यूज नहीं हो मतलब क्या फिरेंड में हमेशा कुछ न कुछ चीज रहेगा जो उसको घूमने से रोकेगा तो क्या होगा वो लेंग्स लेंग होगा अग क्रेन वेगरा में क्या है वो तो हवा में लटकने वाला चीज है नहीं चीक्रेन में क्रेन में क्या है यहाँ पर कि हवा में लटका हुआ है लोड ले लिया है और हवा में लटका हुआ है तो उसकेस में इसा घूमने का चांस बन सकता है ना घूमें इसलिए हम लोग यहाँ पर ओर्डनरी ले या रिगुलर ले उसके थोड़ा थोड़ा चेंज हुआ है इसलिए न्यू लग तो वही यहां पर लिखावा जो बता दिये वही यहां पर कि ले रोप रोप सर्फ हैवर्ड पोर वाइंडिंग एंड हॉलेज परफस क्यों वाइंडिंग परफस के लिए क्योंकि मान लो यह ड्रम में लपेटा जा र यह greater resistance प्रवाइड करता है वो प्रवाइड करता है length क्योंकि दोनों का direction इसमें wire in the stand and stand in the rope same direction लेकिन length slay का operate कःना है साउथानी पूरग करना है length slay rope have to be used carefully and preferably operated with both ends of the rope anchored मतलब बोथ इंड में है इधर का भी इंड कहीं लगाव होना चाहिए इधर का भी इंड कहीं रोप का लगाव होना चाहिए इधर भी कुछ होना चाहिए इधर भी कुछ होना चाहिए तो हम लोग वहाँ पर लेंग से ले रोप युछ के लिए रेगुलर ले का जो भी बता चुके है क्रेंड के बारे में सब्सक्राइशन दे चुके वही है कि रेगुलर ले या और नरी ले जो उसका एडवांटेज यह है कि वो नन रोटेटिंग टाइप का है जिसे कारण क्या होता है टेंस टू बैलेंस इच अदर से रोटेटिंग टेंडेंसी को वो बैलेंस कर देटा है मतलब क्या है कहीं कुछी टांग देना लटका देना है तो उस केस में हम लोग रेगुलर ले या और नरी ले यूज करेगा तो कोस्टेन एकजाम में आ सकता है कि क्रेन में कैसा रोट यूज करते हैं यह कौंसेप्ट पता रहेगा कि घुमे ना तो घुमने वाला रोट कौन सा है घुमने मतलब यहां चाहिए घुमने वाला रोट नहीं चाहिए तो कौन रोट नन इस्पिनिंग टाइप का है रेगुलर ले यह तैंसर सिधा टिक हो जाएगा अब एक आता है हम लोग इस्पिनिंग नन इस्पिनिंग पड़े ठीक है ना अब एक आता है स्टेंडिंग रोट क्या होता है और रनिंग रोट क्या होता है ठीक है ना अब क्या आता है कि स्टेंडिंग रोट क्या होता है और रनिंग रोट क्या होता है ता स्टेंडिंग होता है standing rope होता है तो क्या है देखो some wire ropes are required to carry the burden or load but are more or less stationary मतलम उसमें load वगरा carry करता है लेकिन वो क्या होता है वो stationary रहता है तो कौन सा rope हुआ उसको हम लोगा standing rope बोलते हैं या इसको stationary rope भी बोल सकते हैं जो guides guide rope होता है soft bucket में और supporting ropes जो होता है by cable aerial rope wage में ये सब किस प्रवा का rope है standing rope है मतलब वो movement नहीं होता है ठीक है नए और running rope क्या होता है कि जिसका frequent movement होता है they have to undergo frequent movement running or quailing open with varying loads मतलब वो क्या है कि drum में लपेटा जा रहा है soft में जो rope user रहा है क्या हो रहा है और यहां operate कर रहा है तो यह rope को नीचे भी लाना है उपपर भी ले जाना है load को मालो load यहां तक आ गया है कहीं सब्सक्राइब कहीं और ले जाना है crane का योगरा करते हैं तो उस case में क्या है rope का movement हो रहा है वह standing rope हो गया अब यहां पर example लिखें यह rope है यहां पर क्या रहा है जो था right hand left hand वह अलग है और नरी रेगुलर ले अलग है अब आता है standing rope standing और running rope क्या होता है यह तो क्या है अभी मालो जमीन पर रखना है तो लोट को यहां से लूज करेगा तो यह load यहां पर जमीन पर आ जाएगा ठिक है लिए ती अधर होरा movement हो रहा है तो किOC सांद कोगिया रनिंग हो गया यह जूरौक वे अँधा हुटभ रने के लिए जो रोप लगावा होता है ना जो सपोर्टिंग केरने के लिए होता है तो भी क्या होता है स्टेंडिंग रोप होता है कि वो रोप मूव नहीं करता है ठीक है इंडलेस रोप होगा मालों इंडलेस है लेकिन रोपवे में इस पिक्चर में नहीं दिखाया हुआ है ठीक है जो रोप सिफ सपोर्ट करने के लिए जो हो रहा है उसको हम लोग क्या वो लेंगा स्टेंडिंग रोप ठीक है ये मालों ये इस में इस रोप क TW बारे में बताओ ये जो भूम है ना बूम को रोप के रखावा है जो एज फ्रेम के से इस रोप घया हुआ कि यह कौनर रोप खाओ या रणिंगरभी अस्टेंदिंग यह रोप यह कौन सा यह रोप यह रोप है पीला वाला पीलावाला पीला वाला पीला हौन सा रोप है अच्छा उसका बता रहे था गे लो पीला वाला रनिंग रोप हो गया और ये भी जो पीला वाला जा रहा है न रोप ये कहां जा रहा है वाइस्ट ड्रम बे जा रहा है यही रोप है तो ये भी कौन सा रोप हो गया ये हो गया तुम्हारा रनिंग रोप बहुत तीजी है समझ में आना चाहिए और यह क्या हो गया अस्टेशनरी या स्टेंडिंग तो अलग-अलग सेपरेट करके पढ़ने महने बहुत मज़ा आता है उसमें क्या है कि सारा एक चीज किलियर हो जाता है नहीं तो आदमी कंफ्यूज कर जाता है कि और और ले क्या होता है रेगुलर पहले तो नाम में ही जाता है कि और रेगुलर ले बोलते हैं या और ओनरी लेखे लेव बोलता है को सिंत बहुंहीं बन जाता है तो ज्लासिटेकेसन है अब एक आता है कि एक एक अस्ट्रेंड रोब आता और एक हैसी क्लास्फिकेशन किया गया है रोग काव एक बार हम कर लिक देना चाहिए है ठीक ना ए एक हो गया राइट हेंड ले पाल कि तो इसी का उल्टा क्या हो गया लेप्ठ हेंड ले है एक हूँ है इस ही मा आता है रेगुलर ले या इसको ओड़नरी ले भी बोलते हैं और एक आता है लेंग से ले ठीक है अब भी हम लोग अभी क्या पढ़ रहे थे हैं रनिंग रो और एक पढ़ रहे थे हैं स्टेंडिंग रो ठीक है अब हम लोग क्या पढ़ रहे हैं अस्ट्रेंड रो कि जिसमें अस्ट्रेंड परजेंट है ठीक है न जिसमें अस्ट्रेंड परजेंट है तो उसको बोलेंगा स्ट्रेंड रो और जिसमें अस्ट्रेंड परजेंट नहीं रहेगा उसको नोन अस्ट्रेंड रो अलग-अलग जो classification है किस basis पे है ये तो हो गया constructional basis ठीक है न कि construction कैसा है इसको हम लोग देखके बता सकते हैं construction ये कैसा हो गया functional basis पे क्या function कर रहा है उसका क्या working काम ले रहे हैं तो ये क्या अंतर है तुम लोग यहां से देखके बताना पिक्चर है न मेरे पास कि पहले पास चानना है तुम लोग कि six into seven six into 19 क्या होता है ठीक है न पिक्चर मेरे कहां चला गया यार ठीक है इसी position पर देखो देखो अस्ट्रेंडड में क्या होता है ये भी एक तरिके से वायर ही बोलो ठीक है तुमको क्या नजर आएगा एक देखो कोर हो गया यह ठीक है न यह कोर है सब क्या हो गया वायर हो ठीक है और यह पूरा को हम लोग क्या बोल लेंगा वायर लोग बोल लेंगा कोई दिक्कत नहीं किसी को ठीक है अब यहां पर देखो कितना स्ट्रेंड है यहां पर ठीक है इस में कितना स्ट्रेंड टोटल यह एक माल ले रहे हैं यह दूसरा तिसरा चोथा पाच छे साथ आठ ठीक है न यह स्ट्रेंड हो गया है ठीक है न और एक स्ट्रेंड कितना वायर से मिलके बनाए दोगों यहां पर यह हम स्ट्राट कर रहे हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चाओदा पंद्रा सुल्णा सत्रा अठारा उनेस है न मतलब क्या है इसको क्या बोलेंगे हम लोग 8 इंटू 19 जो अगर रोप का बोलेंगे कि कितना साइज का रोप है यह हो गया 8 इंटू 19 वाला मतलब क्या कि इसमें कितना स्ट्रेंड है यह दिकाता है दिनोट करता है स्ट्रेंड को और एक स्ट्रेंड में कितना वायर है यह को यह जो कि एक स्टेंड में कितना वायर अभी 19 काउंट किये ने यार यह 19 काउंट किये ना तो 19 वायर हो गया इस तरीके से तो यह क्या हो गया स्टेंडेड सम्में स्टेंड परजेंट है अब तुमको दिखाते हैं यहां तुमको कोख स्टेंड आ रहा है अभी जैसा रहा था अलग लग वैसा कुछ नजर आ रहा है यहां पर यहां एक स्ट्राइडेड हो गया इस सरीके से यहां पर स्त्रीके से ठीके ना इस हमयों भुशक बोलते हैं न bleibt स्ट्रेंडेड रॉब एक लिए रुबा सभीकोँ क्या स्ट्रेंडेड रॉब किसको बोलेंगा और number अि अब आता है हाज लोग्ड ना स्ट्रेंडेड जो रॉफ होता है वह हाज रोगी ओर में फुल्ली लोग्ड होता है थीक ने देखना ध्यान से कैसे कैसे सब बाइफर्केट किया जा रहा है हाँ इसमें कोर नहीं है साथ मिसमा स्टेंड भी तो नहीं है उसमें क्या था एक सिंगल कोर था इस तरीके से था इस तरीके से था था ने इस तरीके से था ना रोप का कंस्ट्रक्सान इस त्रिकिस नजर आ रहा था यहां पे क्या है कि नजर नहीं आ रहा था A standard में क्या था एक और सिंगल सिंगल अस्टेंड जटेंड दुसरा तीसरा चोथा पाउठों इस तरी क मतले आएगा चाहो लेकिन यहां पे क्या है क uży Tea सर्कल की पहला rays सरकल बना तो यह तरह यह तो जो होता है वह हाप लोग होता है और फुली लोग होता है अब यह देख लेते हैं यहां पर देखो लास्ट में यहां पे यह जो क्रो सेक्षन दीख रहा है यहां पर रोप का लास्ट लेयर यह ठीक है नहीं और उसके बाहर से उसमें एक्ष्टा दो को यहां पर आई सेक्षन है इसको आई सेक्षन बोला जाता है ठीक है इसके बाहर में जो लास्ट लेयर रहता है विप ट्रेपेश्ब दॉलिय हो जिसेक्षन को भी उसकता है कि यह हम हो गया तोम्हारा फुली क्यों है यह भी फुली लोगे में क्या नशर आ रहा है कि यो दोप्इक्चर एक साथ कर देते हैं एक मिनट कि इतना तुम लोग के लिए करी सकते हैं या कि पीटी बनाने में एक्सपर्ट हो गए है लग रहे हैं ठीकिन अब दोनों पिक्चर में देखो यह फुली लोग्ड ठीक ना उपर हेडिंग अलाग लेकिन पिक्चर वहां से उठाया है इसलिए और यह हाफ लोग्ड है अब यहां से देख के समझो कि सब जो भी माइन्स जाओ गया ना जो अंडर रॉंड में ट्रेनिंग कर रहे होगे पीटी पीटी वाले हम ध्यान से देखना कि क्या है ठीक है ना अब देखो दोनों पर डिफेंस क्लियरली नजर आ रहा है यह जो लास् लोग्ड है बहुत मजूद है कोई दिकत नहीं है इसका डिसद्वांटेज क्या है अगर हम लोग यहां से ग्रीसिंग वगरा करना चाहेंगे ना वह अंदर तक नहीं पहुचेगा इसमें क्योंकि यह पूरा लोग करके रखा हुआ है इसका फ्लेक्सिबिलिटी कम होता है लोग इसका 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 बाहर से हम लोग है ने ग्रीसिंग वेगरा नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह बाहर वाल जो लोग एक्स्टा कर दिया है ने जिसके करने के अंदर कुछ हम भेजी नहीं पाएगे लेकिन हां यह बहुत मजबूत है बहुत जादा strong strength है इसका इसमें कोई कमी नहीं है ठीक नहीं यहां पर देखो क्या है फुली लोग का हम बता रहे है इसका construction क्या है एक तो construction somewhat difficult है इसका जो interior can't be lubricated from outside यह जो interior है इसको हम लोग बाहर से lubricate नहीं कर सकते हैं जो इंटेरियर इसको बाइर से नहीं तो यहां पे क्या है कि यह तो यह पर यह इसको लिए नहीं कर पाएंगे और साथ में क्या है नॉट्स लेक्सिबल कुंकि इतना हेभी कंस्ट्रक्शन होता है ना अलग लग ले तिसली यह फ्लेक्सिबल भी नहीं रहता है यह डिस एड्वांटेज है लोग्ड कोईल रॉप का लेकिन इसका एड्वांटेज क्या है है हाइप कैपासिटीफ हेक्टर और हाइप हेक्टर ऑफ सेप्टी मतलब ड्रेग लाइन वेग लुद्ध लोगड क्योंकि वहां पर बकेट रॉप कि वहां पर इसको फिर्वेटर मॉवमेंट करना पड़ा है यह जो हैश्ट्रोप होता है वहां पर यह लोग डुक्वाइल रोप क्योंकि वहां पर बकेटर कि माल उठाना ऒसको और अगर हम लोग सिंपल यहाँ पर स्टांडे度 डाल देंग तो तूट जा तिर आप यहां आप यहां स्ट्नेड रॉप यूज नहीं करते हैं वहां पर हम लोग कौन सा रॉप यूज करेंगे रणिंग रोप यूज करेंगे लेकिन कैसा रहेगा रणिंग रोप वो रहेगा लोग्ड फुली लोड यहा पलाउप जो भी बोलो जैसा हम लोग हम मिल फायों यूज कर सकते हैं तुम लोग का था नौन स्टांडर रोग जो इतना लिखे हुए है यह नहीं बता हैं बता दे रहे हैं समझा दें प्रैक्टिकल पहले आप सिर्फ थियोरी पढ़ दे रहे हैं क्या है देख रो मतब पिक्चर को माय ममादता है। नन स्टांडर्ड रोप ऐग्जांपल क्या है एन एक्जांपल ओ दिस क्रेटेगरी ही लोग थीक्ढ्रोप वह हाप लोग भी हो सकता है फ़ील लोग भी हो सकता है दा क्रॉसक्ष अफल though लोग कोयल रोफ shows that central portion consists of a strands of thick round wires only the outer layer consists of round wire placed between a specially shaped wire of eye section जिखाया था eye section या उसको rail section भी बोला जाता है या उसको rail section क्यों बोला जाता है यह जो पट्री होता है मालो ठीक है ना यह बोटम हो गया पर तो यह भी तो आई बन रहा है तो इससे लिए आई सेक्षन रेल सेक्षन सब सेम ही है तो लोग डुकायल रोप में क्या होता है कि जो आउटर सर्फेस होता है रोप सर्फेस स्मूथ एंड प्लेन कमपेर टू अस्टांडर रोप का प्लेन और प्लेन हो क्या बोलते हैं प्लेन तुम नजर नहीं आएगा हलका सा कुछ महां हो सकता है स्मूथ भी परहार नहीं आएगा ठीक है तो बाइल लेंग अब दा आउटर वायर इंदा डारेक्शन ओपोजिट इसमें भी क्या है दो आउटर वायर जो रहेगा ना उसका डारेक् साफ्ट सिंकिंग में जब गाइड रोप जिसके सहायता से केज उपर निच्छे हो रहा है अगर गाइड रोप नहीं लगा हुआ है ना और डारेक्श ठेकी एक ही रोप यह एक रोप है इसी से हम लोग क्या किये हैं केज को जोड़ दिए यह केज हो गया है अब वहां प्य कि यह जो गाइड रोप होता है जिसके हेल्प से क्या होता है यह निच्छे उपर होता है कि अगर यह गाइड रोप नहीं लगा हुआ है तो हम लोग साफ्ट में हम लोग कौन सा रोप यूज करते हैं लोग क्वाइल रोप यूज करते हैं और नान स्पिनिंग टाइप मतल लोग एक्जामपल दिखाते हैं इस इंटु सेवन कहा गया है इस इस इंटु सेवन के एक्जामपल नहीं है अच्छा यह बताओ कैसा है यह जो तुम लोग दिख रहा है यह स्टांडेड है या ना स्टांडेड यह बताओ आख यह बताओ हुआ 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 हाँ यह क्या है non standard है क्यों यह अभी सब को अलगलग करके रखेंगे सब को यहां मालों लेती है ठीक ने इसके उपर का एक लेएर बढ़ जाएगा यहां पर इसके उपर में यह राज जाएगा इस तरीकिस आ जाएगा ना फिर इसको उपर और रहेगा तीस तरीकिस आज़ेगा ती क्या हो गया नो न स्टांडेट रोप तुम लोग हो गया लग रहा है कि एक पिक्चर खोज रहे हैं मिल नहीं रहा अच्छा ठीक है छोड़ो कहीं भी मालो जो नंबर लिखा वारता है शिक्स इंटू सेवन शिक्स इंटू नाइन्टीन अजिक्स इंटू नाइन्टीन मतलब क्या सिक्स क्या रह अगा शिक्स स्ट्रेंट रहेगा या वायर रहेगा इस्टेंट में ये बताएंड का मतलब क्या है या हाँ 6 का मतलब क्या है स्ट्रेंड है 19 का मतलब है अगर 6 इंटू 7 हम लोगों को ड्रो करना रहा कि 6 इंटू 7 ड्रो करेंगे ते क्या होगा एक सेंटरल में कोर हो गया ठीक है इंटू 7 मतलब 6 अस्ट्रेंड रहेगा दो तीन चार पांच यह सिक्स अस्ट्रेंड हो गया और एक अस्ट्रेंड में कितना स्ट्रोटल वायर रहेगा साथ वायर रहेगा इस तरीके ठीक है तो बहुत बार नंबरिंग आ जाएगा कि 6 इंटू 7 या 6 इंटू 19 मतलब क्या 6 अस्ट्रेंड हो गया और एक अस्ट्रेंड में साथ रोप हो गया 7 रोप और एक अस्ट्रेंड में यहां 90 रोप तह हम लोग जो वायंडिंग और हैस्टिंग परपस के लिए यूज करते हैं वो 6 इंटू 19 और 6 इंटू 37 प्रिफड किया जाता है हम लोग मतलब माइस में होले जो यूज करते है नंग जो होले परपस होता है वहाँ पर हम लोग 6 into 7 यूज करते हैं लेकिन वाइन्डिंग और हैस्टिंग परपस के लिए हम लोग या तो 6 into 19 या 6 into 37 वाला यूज करते हैं इतना इधर था अब पढ़ लेते हैं एक फुल फोम याद रखना है जो कोर होता है जो सेंटल पॉर्सन जो बताते है कोर वह हो सकता है या इंडिपेंडेंट वायर रोप कोर भी बोला जाता है तो जो कोल कटिंग मसीन वेगर होता है जहां पर हैवी सोकलोड वह मिलता है वहां पर जो भी हम लोग का कोर रहेगा वह इंडिपेंडेंट वायर रोप कोर रहेगा और फाइबर कोर कहां होगा जहां पर रोप हम लोग यूज कर रहे हैं वाइंडिंग और परपस के लिए तो तो वहां पर जो हम लोग सेंटर को रहेगा वह फाइबर का रहे हैं ठीक ने फाइबर को कहां यूच करना है और ये कहां करना है कि एप वाले यहर दस सेकेंड का है ने लेक कर दिये में दिक्कत यह हो गया है